Thank you for clicking into this video. আজি আমি এই ভিডিঅ'টোত Class 2ৰ Hindi Lesson जिह्वा और दाँत এই পাঠটো আমি ৰিডিং কৰিম। মানে এই পাঠটো কেনেদৰে পঢ়িব লাগে তাকে মই পঢ়ি দিছোঁ আৰু তোমালোকে মোৰ লগে লগে পঢ়ি যাবা। जिह्वा और दाँत। एक बुद्ध संत थे। एक दिन उन्होंने अपने शिष्य को अपना मुंह खोलकर दिखाया और पूछा, मेरे मुंह में देखो, जिह्वा है या नहीं? शिष्य ने उत्तर दिया, आपके मुंह में जिह्वा डोल रही है महाराज। संत मंद मंद मुस्कुराए। अब मेरे मुंह में दांतों को तो देखो, दांत है या नहीं? दांत तो आपके सभी टूट गए हैं गुरुवर, संत ने कहा। अब हम वृद्ध हो गए हैं। हमारे जन्म लेने के साथ ही हमारा जिह्वा ने भी जन्म लिया था। हमारे दांत बाद में जन्म लिए थे। फिर भी आयु की दौड़ में जिह्वा ने दांत को हरा दिया। एक शिष्य ने कहा, वृद्धावस्था में तो सभी के दांत टूट जाते हैं महाराज, जिह्वा तो रहती ही है। संत ने कहा, यही तो आश्चर्य है। बूढ़ी जिह्वा जवान की तरह कार्य करती है और दांत कभी के समाप्त हो गए। इसका कारण क्या है? शिष्य चकराए। उनकी समझ में कुछ नहीं आया। वे चुप रहे। संत ने समझाया, देखो, जिह्वा बेचारी हर समय बत्तीस शत्रुओं से घिरी रहती है। थोड़ी सी असावधानी हुई, शत्रु उस पर आक्रमण कर देते हैं, उसे काट लेते हैं, किंतु वो बेचारी सी करके धैर्य से उसे सह लेती है। जिह्वा कोमल है, लचीली है और सहनशील है, इसलिए वो सदैव बनी रहती है। और दांत, दांत बड़े अकड़बाज है, पत्थर जैसे कठोर है, हमेशा काट खाने को तैयार है, इसलिए वे वृद्धावस्था में टूट जाते हैं। कारण शिष्यों को समझ में आ गया। उन्होंने दांत की तरह कठोर नहीं, जिह्वा की तरह कोमल, विनम्र तथा सहनशील बनने की संत से प्रतिज्ञा की। हमें भी जिह्वा की तरह विनम्र, कोमल तथा सहनशील बनना चाहिए, तभी हम अधिक दिनों तक सुखमय जीवन व्यतीत कर सकते हैं।